टाकुली आटो टॉक्स के एक और नहीं वीडियो में दोस्तों आप सभी लोगों फिर से स्वागत है प्रीमियम क्लास हेजबेक सेग्मेंट की दोस्तों आप अभी दो ये जो है वेजेंट देख रहे हैं आई टएंटि के सामने जो है पूलर उयार खलर में घड़े हैं यह है जो है इसका मेगना और यह सैकंड बेस जो है स्पोर्ट वेजयेंट बेस और सेकंड बेस आपके सामने है तो दोस्तों I20 की जो है और इस सेगमेंट में है जड़ा तर वही लोग आते हैं जिने थूड़ा सा ना प्रीमियम नेश चाहिए जो वो गाड़ी लें उसमें और माइलेज इतना दिमाग में नहीं रहता अब सबसे देखो माइलेज वाली बात तो ये डेपेंड करती है कि आ आप का ड्राइविंग स्टाइल कैसा है गाड़ी चलाने का यूंकि आप इससे भी अच्छी ले सकते माइलेज और जिसका एकदम खराब ही है जो है ड्राइविंग स्टाइल वो तो CNG भी पकड़ा दी जाए वो ही निकालेगा माइलेज जो है 19-20 की तो मेन जिसे थोड़ी प्रीमियोन नेच्छ्य होती है वो उसके लिए एक हैजबेक सेग्मेंट में एक गड़ी जो की I20 रहती है उसके दो वेरिंट आपके सामने हैं और यही साइड जैदातर सूर्खियों में रहते हैं I20 की जैदातर जैदातर जैदा जो लोग आते हैं तो यह आप सामने देख आपको इस तरीके से आपको चाबी देखने को मिलती है दो दो जो है आपको चावियां यहाँ पर दोनों की एक मैं सेंटर रेमोट लॉकिंग देखने को मिल लिए जिसमें की बूट ओपन, क्लोज और जो है यहाँ पर इस तरीके से जो है लॉक अनलॉक का उप्शन जो इसमें दिया जाता है यह fold और unfold हो जाते हैं ऐसे तो इसमें यह system दिया जाता है कि आपको क्या है ना electrically foldable ओर वियम से हैं लेकिन इसमें नहीं मिलने वाले fold आपको जो है इसको हाथ से ही करना पड़ेगा तो एक difference तो आपको यहाँ पर पता लग गया है यह चीज तो बाकी अगर आप front profile देखते हैं तो front profile देखिए एक बार दोनों की एकदम same to same है दोनों में glossy color की black color की grill मिल दी है अगर आप देखें इसमें भी वही grill दे रखी है वै projector में दी जाती है दोनों में DRS भी दोनों में LED में मिलेंगी तो front में कुछ difference नहीं है जब जैसी ही आप side profile की हो रहते हैं तो side profile में आपको difference मिलेगा wheel cap का इसमें flex wheel type के हैं इसमें एक तरीके से जो है simple से वील दिये गए लेकिन still दोनों में रहते हैं टायर लेकिन इसमें थोड़ा alloy wheel आली फील ज्यादा आती है C8 का secure drive जो है टायर है यहां पर profile 195, 55, 60, 16 जो है इंच की रहेगी लेकिन इसमें थोड़ी कम रहती है बिरिज स्टोन के टायर के साथ में 185, 65 आर 15 की रहने वाली है तो flex wheel जो है दोनों में यहां पर इसमें रहते हैं लेकिन tone जो रह रही है यहां पर यहां पर जो है इसके wheel covers की तो है वो same to same रहती है अब यहां पर आप देखते हैं fender पर फेंडर पर जो है आपको indicator वो जो है base में दिया जाता है इससे ही जो थोड़ा base लगती है यह लेकिन इस पर आपको वार्बियम पर ही मिलेगा इस तरीके से LED व जो है इसके sports wearing में मिलती है इसमें आपको एक black side दिया गया पोर्चन अब rear section की हो रहाते हैं तो rear section में आप देखेंगे इसमें आपको wire antenna मिल एंटीना मिलेगा इसमें आपको defogger मिल जाता है इसमें आपको defogger नहीं मिलता है high mounted top lamp दोनों में मिलती है दोनों में हैं आपको य प्रॉपर आपको यहां पर बाकी इंडिकेटर एज रहेंगे रिवर्स पार्किंग सेंसर तो दो है दोनु में मिलते हैं लेकिन इसमें कैमरा भी मिल जाएगा प्रॉपर आपको यहां पर दिया गया है यह देख लीजिए कैमरा बाकी आपको ऐसा कुछ रियर सेक्षन का प्रॉपर दिये गये हैं लेकिन यह चीज साइड में इसमें मिलेगी आपको स्पोर्ट्स वेरिंट में ग्लॉसी आई 20 जो है लिखा हुआ यह प्रॉपर और इसमें नहीं मिलता है तो इसमें थोड़ा यह चीज आपको बेस वेरिंट में नहीं मिलने वाली है बाकी अब र तो बूट ओपन इस तरीके से यह ओपन हो चुगा, दो बार लाइटे जलेंगी, तो बूट ओपन यहाँ पर रहता है, यह रहे सबसे बेश वेरियंट का बूट, जो कि आप यह देख रहे हैं, 311, 311 लीटर का इसका बूट स्पेस रहेगा यह, जो कि आप देखेंगे, इसम पर इस पेर वील मिल जाता है, इस तरीके से, C8 का दिया गया, इसमें इसकी बात करें, तो इसमें आपको इसका भी बूट ओपन यही से आप आराम से कर सकते हैं, इस तरीके से लाइट जलेगी, तो यह खुल जाता है इसका बूट, तो इसके बूट में आपको प्रॉपर ट्रे भी मिलती है, जो कि आप देखी रहे हैं, साधी साथ जो है, बूट लैंप, बूट लैंप नहीं है इसमें भी, बागी स्पेर वील आपको इस तरीके से, यहाँ पर दिया गया है, इसमें ब्रिज स्टोन का दिया गया है, तो यहाँ से अब आपको पता लग गया होग रियर सेक्शन में क्या के डिफरेंस है दोनों में, अब चलते हैं जड़ा इंटीजर सेक्शन की और इंटीजर की बात करते हैं फटा फट से, तो सबसे बहले इसका इंटीजर देखेंगे, इसको उपन करेंगे, यहाँ सर, जो है चाबी कुछ ऐसी रहती है, यहाँ से उप आपको चारो पावर विंडो मिलती है, साधिसाद आपको चार स्पीकर का सेटप आपको इसमें प्रॉपर मिलेगा, इलेक्टिकली एडजस्ट कर सकते हैं, और ड्रैवर सीट हाइड एडजस्मेंट में नहीं मिल ली है, फैबरिक में इस हीटे मिलिंगी, एडजस्टेबल ह इसके साथ में मिलेगा, यहाँ पर प्रॉपर दिए गए हैं, जो कि आपे देख रहे हैं, इस टेरिंग के, एडजस्मेंट सिर्फ टेल्टि टाइप का ही है, ऐसा कुछ रहेगा, बाकी यह इसके स्टॉक्स हो गए, वाइपर और जो है, इसके हेड्लैम्स के, और मीटर कंस इसके स्टॉल कुछ, ऐसा रहने वाला है, जो कि, ऐसा सेमी डिजिटल टाइप का है, यहाँ डोर खुला हुआ है, इस टाइप का, इस तरह का यहाँ पर प्रॉपर इंडिकेट आपको करता है, एम इडी बीच में दी गई है, डिजिटल नेगेटिब डिस्पले वाली बाक नॉर्मल जो है, मैनुवल एसी ही मिलता है, इसमें, बारह बोल्ट का एक सौकेट है, यहाँ पर प्रॉपर मिलेगा, वाला की थोड़ा स्पेसिंग यहाँ पर रहती है, फाइब स्पीट का यह मैनुवल ट्रांस्मिशन है, यह इसका पार्किंग ब्रेक और आपको आर्मिल लड़के साथ में इसमें मिल जाती है, ABA, CBT, Dual Airbags, आपको यह सारी चीज़ है, इसमें, आइसोपिक, Child Seed, जो common safety features होते हैं, वो इसमें मिलेंगे, लेकिन TPMS उसमें मिल जाता है, आपको वो मैं अभी दिखाता हूँ, आपको फटावर से, बाकी engine तो दोनों में same to same ही रहें लेकिन features जो main है, वो difference जो है, आपको इसमें देखने को मिलेंगे, अब चलें जड़ा, sports variant की ओर, तो यहाँ पे आपको जो है, ऐसे log होती है, और ऐसे unlock करेंगे, तो ORBM से ऐसे open, automatically हो जाते हैं, इसमें भी आपको चारो power window मिलेंगी, लेकिन fold भी आप जो है, manually ऐसा जो है, जब आपको दिखाया जाए, यहाँ पर पूरा integer इसका, इसमें, sports variant में क्या है, seat height adjustment वाली भी आपको proper दे दी जाती है, तो यह काफी अच्छा रहता है, और बाकी adjustable headrest तो इसमें मिली रहे है, आपे, headlight की beam यहाँ से adjust करनी है आपको, और साधी साध यह, इसके integer में आएंगे जैसी आप, तो यहाँ आपको मिल जाता है, चार speaker और दो tutor रहेंगे, लेकिन cruise control भी दिया गया, यह बहुत अच्छी चीज लगी इसमें, और यह देखिए, पूरा meter console, तो यह पूरा meter console आपको, digital आपको ऐजा मिलता है, जो कि बहुत ही premium सा लगता है, और 8 inch की screen मिलेगी, इस automatic, इसमें, जो है, headlamps भी रहती है, यहाँ अगर आप देख रहे हैं, और wiper के control यहाँ मिलेंगे, नौरमली, तो यहाँ से आप यह सी एंडर होए, तो आपको बता लग गया होगा, एक टीजर को तो यह ने बताया, इंटीजर का, वहाँ से comparison क्या मिलना है, एक तो foldable, वार driver वाली adjust हो जाती है, इस steering पे जो है, यह cruise control मिलना है, और TPMS भी मिलेगा, प्रॉपर यह देखिए, यह TPMS जो है, आपको कुछ इस तरीके से जो है, इसमें देखने को मिलता है, यहाँ से आप देखेंगे, यहाँ से यह टार प्रेशन मॉनिटिंग सिस्टम, तो वो चीज इस बैक केमरा भी इसमें proper दिया जाता है, बागी automatic climate control, automatic AC भी मिलेगा, इसमें 12 बोल का socket, USB, यह सारी चीज़े इसमें दी जाती है, कुछ उसी तरीके से, लेकिन यहाँ 8 इंस की screen add-on हो जाती है, automatic AC add-on हो जाता है, बागी यह parking brake, यह सारी चीज़े basic वैसी मिलनी है, आर्मेस भी मिलना है, इसमें आपको day night IRVM, यह push, गॉगल solder, यह सारी चीज़े basic से कुछ इस तरीके से यहाँ बर रहती है, जो कि आप यह देख रहे हैं, तो यहाँ आपको पता लग गया होगा, यह सारी चीज़े, TPMS मिलता है, इसमें पूरी digital, इसका जो है meter console रहता है, automatic AC है, गलब box क साइच कुछ ऐसा basic सा ही इसमें देखने को मिल रहा है, तो ऐसा रहता है इसका पूरा interior, तो comparison, अब साइच मेरे साब से आपको पता लग गया होगा, तो दोस्तों यहां से अब साइच क्लियर हो चुका होगा, I20 के जो दो वेरिंट आते नीचे के, Magna और यहाँ पर sports वेरिं ही लेना चाह रहे हैं, तो अगर budget अच्छा का सा है, सब तो sports वेरिंट की ओड़ चाहिए, लेकिन थोड़ा सा tight है, तो आप सबसे base वेरिंट भी ले सकते हैं, सारी चीजे, mainly जो जो चाहिए, electrically foldable, ORBMs और चारो power window, music system, यह सारा को जिसमें मिली जा रहा है, और बागी आगे चलके आप जानते ही हैं, 2023 जो आने वाला है, प्राइस बढ़ेंगी, तो फिलाल अगर अभी ही पसंद आ रही है गारी तो आप अभी बुक करवा सकते हैं, offer भी अच्छेगा से मिल जाएंगे, year end में, तो मिलते हैं और ऐसी नई वीडियो के साथ में